बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत हमारा आवास विषय का तीसरा पाठ पृथ्वी की गतियाँ। हम आपको बताएंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर, लेकिन उससे पहले आइए देख लेते हैं एक झलक इस पाठ की, ताकि आपको पाठ अच्छे से समझ आ जाए। आप इस पाठ को ज़रूर से ज़रूर पढ़ें बच्चों, और उसके बाद हम आपको जो यहाँ पर प्रश्नों के उत्तर बताएंगे उन्हें आप अपनी नोटबुक में लिखें, उन्हें याद करें। तो चलिए, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, ये है आपका तीसरा पाठ पृथ्वी की गतियाँ। देख लेते हैं एक झलक इस पाठ को। जैसे कि आप सभी जानते हैं, हमारी पृथ्वी गति करती है और इसकी गतियाँ दो प्रकार की होती हैं। कौन-कौन सी? घूर्णन गति और परिक्रमण। तो इसके बारे में आप इस पाठ को एक बार अवश्य पढ़ लें और अच्छे से पाठ को पढ़ें बच्चों, ताकि आपको यहाँ पर जो प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे उन्हें आप अच्छे से समझ सकें। आप इस पाठ को यहाँ से भी पढ़ सकते हैं और अपनी पाठ्य पुस्तक से भी। इसके बाद हम आपको बताएंगे इस पाठ के अंत में जो प्रश्न पूछे गए हैं इनके उत्तर, और आप इन उत्तरों को अपनी नोटबुक में लिखें, इन्हें अच्छे से याद करें। तो चलिए जान लेते हैं यहाँ पर प्रश्नों के उत्तर। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, अभ्यास प्रश्न उत्तर देखेंगे और इसमें हम आपको बताएंगे सारे प्रश्नों के उत्तर। सबसे पहला प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। तो पहला प्रश्न आपका क्या है? पहला प्रश्न है, पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कोण क्या है? तो जो कोण बताना आपने, उत्तर आप लिखेंगे, सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी एक ओर कुछ झुकी रहती है, वह झुकाव कोण छियासठ सही एक बटे दो अंश या डिग्री है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपने पहले प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। यह है आपका पहला प्रश्न और उसका उत्तर। इसके बाद बच्चों दूसरा प्रश्न है आपका, घूर्णन एवं परिक्रमण को परिभाषित करें। यानी कि आपने बताना है कि घूर्णन क्या होता है और परिक्रमण क्या होता है। तो इन दोनों के बारे में चलिए जान लेते हैं उत्तर। सबसे पहले जानते हैं यहाँ पर घूर्णन, और घूर्णन गति किसे कहते हैं बच्चों? आप देख सकते हैं, आप लिखेंगे पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना घूर्णन कहलाता है। क्या होता है? पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना घूर्णन कहलाता है। पृथ्वी अपना एक घूर्णन 24 घंटे में पूरा करती है, इसी से दिन और रात बनते हैं। तो इस प्रकार से आप घूर्णन के बारे में लिखेंगे हेडिंग डाल के। ठीक है, इसके बाद आप लिखेंगे परिक्रमण, और परिक्रमण के बारे में लिखेंगे सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्षा या कक्ष के कक्ष में पृथ्वी की गति को परिक्रमण कहते हैं। तो इस प्रकार से आप लिखेंगे परिक्रमण लिखेंगे, उसके बाद हेडिंग डालेंगे और उसके बाद ये आप जो है वहाँ पर उत्तर में लिखेंगे, इसे याद करेंगे। तो ठीक है बच्चों, ये था आपका घूर्णन और परिक्रमण के बारे में आपने परिभाषा दी यहाँ पर। इसके बाद जान लेते हैं यहाँ पर लीप वर्ष क्या है। आप जानते हैं लीप वर्ष क्या होता है? चलिए यहाँ पर आपको बता देते हैं, उत्तर में लिखेंगे, यह वह वर्ष होता है जिसमें फरवरी माह में 28 दिनों के स्थान पर 29 दिन होते हैं। ठीक है, कितने होते हैं? उनतीस दिन। इस प्रकार लीप वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिनों के स्थान पर तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। लीप वर्ष प्रत्येक चार वर्ष के बाद आता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिखेंगे लीप वर्ष के बारे में। अगला प्रश्न है बच्चों, उत्तर और दक्षिण अयनांतों में अंतर बताइए। तो यहाँ पर जो है उत्तर और दक्षिण दोनों अयनता अयनांतों के विषय में आपने अंतर बताना है। तो सबसे पहले उत्तर में लिखेंगे आप, उत्तर में लिखेंगे उत्तर अयनांत और यहाँ पर हेडिंग डालेंगे। उसके बाद लिखेंगे आप इस प्रकार से उत्तर लिखें, 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है, जबकि इसी समय दक्षिण गोलार्ध में सबसे छोटा दिन और सबसे लंबी रात होती है। पृथ्वी की इस अवस्था को उत्तर अयनांत कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका प्रश्न क्या था, उत्तर और दक्षिण अयनांत में अंतर बताइए। तो सबसे पहले आप उत्तर में लिखेंगे नंबर एक पे उत्तर अयनांत और यहाँ पर जो है ये सब लिखें आप। उसके बाद लिखते हैं दूसरा लिखेंगे दक्षिण अयनांत और यहाँ पर हेडिंग डाल के लिखेंगे 22 दिसंबर को दक्षिण गोलार्ध में सबसे लंबा दिन और सबसे लंबी सबसे छोटी रात होती है, जबकि इसी समय उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन और सबसे लंबी रात होती है। पृथ्वी की इस अवस्था को दक्षिणी अयनांत कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपके दोनों, पहला था उत्तर अयनांत और दूसरा था बच्चों दक्षिण अयनांत। तो इस प्रकार से आप थोड़ा ध्यान रखें बच्चों और अच्छे से लिखें और इसी प्रकार इस उत्तर को याद करें। आगे यहाँ पर बात करते हैं बच्चों, अगला प्रश्न है विषुव क्या है। जानते हैं आप विषुव क्या है? आपने पाठ में पढ़ा होगा बच्चों, नहीं पढ़ा चलो कोई बात नहीं, आप इसे याद करें। उत्तर में लिखेंगे 21 मार्च एवं 23 सितंबर को सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं। इस अवस्था में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता है, इसलिए पूरी पृथ्वी पर रात एवं दिन बराबर होते हैं। इसे विषुव कहा जाता है। ठीक है, तो विषुव किसे कहा जाता है? 21 मार्च एवं 23 सितंबर को सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी जब पड़ती हैं, इस अवस्था में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता, इसलिए पृथ्वी पर रात और दिन बराबर होते हैं, इसे ही विषुव कहते हैं। तो इस प्रकार से आप विषुव का उत्तर लिख सकते हैं। आगे अगला प्रश्न है बच्चों, दक्षिण गोलार्ध में, ध्यान दें आप, दक्षिण गोलार्ध में उत्तरी गोलार्ध की अपेक्षा उत्तर एवं दक्षिण का अयनांत अलग-अलग समय में होता है, ऐसा क्यों? ठीक है, प्रश्न क्या है आपका, दक्षिण गोलार्ध में उत्तरी गोलार्ध की अपेक्षा उत्तर एवं दक्षिण का अयनांत अलग-अलग समय में होता है, क्यों? तो उत्तर में लिखेंगे आप इस प्रकार से उत्तर लिखें, जब उत्तरी गोलार्ध सूर्य की तरफ झुका होता है तो सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं, इसलिए उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु होती है तथा दक्षिण गोलार्ध में शीत ऋतु होती है। और जब दक्षिण गोलार्ध सूर्य की ओर झुका होता है तो सूर्य की किरणें मकर रेखा पर सीधी पड़ती हैं, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु तथा उत्तरी गोलार्ध में शीत ऋतु होती है। तो इस प्रकार से आप जो अपने इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं और ध्यानपूर्वक लिखें बच्चों। पाठ जो आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अच्छा पाठ है ये, इसे अच्छे से समझें, इसे याद करें। अगला है प्रश्न आपका बच्चों, ध्रुवों पर लगभग छः महीने का दिन एवं छः महीने की रात होती है, क्यों ऐसा क्यों होता है? उत्तर लिखेंगे, जब उत्तरी गोलार्ध सूर्य की तरफ झुका होता है तो पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुके होने के कारण उत्तरी ध्रुव पर लगातार छः महीने तक सूर्य की किरणें पड़ती हैं, जिससे छः महीने का दिन होता है। इसके विपरीत दक्षिणी ध्रुव पर छः महीने की रात होती है। जब दक्षिणी गोलार्ध सूर्य की ओर झुका होता है तो दक्षिणी गोलार्ध दक्षिणी ध्रुव पर लगातार छः महीने सूर्य की किरणें पड़ती हैं, जिससे छः महीने का दिन होता है तथा उत्तरी ध्रुव पर सूर्य की किरणें छः महीने तक नहीं मिलती हैं, जिससे वहाँ छः महीने की रात होती है। क्या समझे बच्चों? यह है आपका प्रश्न है आपका, ध्रुवों पर लगभग छः महीने का दिन और छः महीने की रात होती है, क्यों ऐसा क्यों होता है? उत्तर में लिखेंगे ये सब, जैसे कि हमने आपको बताया यहाँ पर। आप इसे पढ़ें, अच्छे से पढ़ें बच्चों, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा आपको, अच्छे से पढ़ें और इसे याद करें, इसे लिखें, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों, दूसरा प्रश्न है, सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाइए या ऐसा चिन्ह कीजिए, ठीक है। तो आप जो यहाँ पर देखें, फर्स्ट में है पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर की गति को कहा जाता है। तो आपने पाठ तो पढ़ ही लिया होगा बच्चों, तो क्या कहा जाता है? पृथ्वी जब सूर्य के चारों ओर गति करती है उस गति को क्या कहा जाता है? यहाँ पर तीन ऑप्शन आपके लिए, घूर्णन, परिक्रमण या झुकाव। तो आप जो है थोड़ी देर के लिए सोचें जरा इसे। उत्तर चलो हम आपको बता देते हैं, उत्तर में लिखेंगे परिक्रमण। कौन सा सही है? ख वाला। इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों आपके लिए, सूर्य की सीधी किरणें विषुवत वृत्त पर किस दिन पड़ती हैं? और यहाँ पर आपके लिए तीन ऑप्शन है, 21 मार्च को, 21 जून को या 22 दिसंबर को। तो आप सोचें इसे, हम थोड़ा सा समय देते हैं आपको। चलिए सोच लिया आपने, आप लिखेंगे उत्तर में 21 मार्च। क्या लिखेंगे? 21 मार्च। जिसने 21 मार्च सोचा, सही सोचा। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है आपका यहाँ पर, और तीसरा प्रश्न है, गर्मी में क्रिसमस का पर्व कहाँ मनाया जाता है? आप इनमें से देखें, जापान, भारत या ऑस्ट्रेलिया। सोचा आपने कहाँ पे मनाया जाता है? उत्तर में लिखेंगे ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका उत्तर हो जाएगा। अगला है बच्चों, ऋतुओं में परिवर्तन पृथ्वी की किस गति के कारण होता है? और तीन ऑप्शन आपके लिए, घूर्णन, परिक्रमण या गुरुत्वाकर्षण। तो आप सोचें जरा इसको, ऋतु में परिवर्तन पृथ्वी की किस गति के कारण होता है बच्चों? आपने सोचा? चलिए देख लेते हैं आपने क्या सोचा। उत्तर में होगा परिक्रमण। जिन्होंने परिक्रमण सोचा वो सही थे और उत्तर लिखेंगे परिक्रमण, ठीक है। तो इस प्रकार से आपके जो है सही वाले उत्तर के लिए जो यहाँ पर प्रश्न है आपके सही चिन्ह लगाने के लिए ये हैं आपके प्रश्न और इनके उत्तर भी आपके सामने हैं। आप इन्हें लिखें और इन्हें याद करें, ठीक है। इसके बाद बच्चों अगला है जो प्रश्न आपके लिए, आपके लिए अगला प्रश्न है खाली स्थान भरें। और यहाँ पर खाली स्थान में आपने कुछ लिखना है, ध्यान दें। पहला है एक लीप वर्ष में दिनों की संख्या होती है। तो आपने देखा लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं, यहाँ पर आप लिखेंगे और क्या लिखेंगे आप तब तक सोचें, हम आपको बाद में उत्तर बताते जाएंगे, ठीक है। और दूसरा है यहाँ पर आपके लिए पृथ्वी की प्रतिदिन की गति को और क्या कहते हैं, यहाँ पर लिखेंगे आप। आप सोचिए क्या कहेंगे। और इसके बाद तीसरा प्रश्न है पृथ्वी सूर्य के चारों ओर कक्षा में घूमती है, तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे सोचिए जरा। और इसके बाद चौथा प्रश्न है बच्चों, 21 जून को सूर्य की किरणें रेखा पर सीधी पड़ती हैं, यहाँ पर क्या लिखेंगे आप, सोचा आपने। अगला है आपका प्रश्न, ये है यहाँ पर खाली, ऋतु में दिन छोटे होते हैं, कौन सी ऋतु में होते हैं, सोचा आपने। चलिए कोई बात नहीं, जिन बच्चों ने सोच लिया यहाँ पे क्या क्या लिखेंगे आप, उन्होंने ठीक किया और देखते हैं अब उनके उत्तर सही है कि नहीं है। सबसे पहले वाले में आप लिखेंगे 366 दिन, दूसरे में लिखेंगे घूर्णन, तीसरे में स्थिर और चौथे में लिखेंगे कर्क और पांचवें में शीत। तो यही सोचा था सबने, 366, घूर्णन, स्थिर, कर्क और शीत, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, शीत, यहाँ पर लिखेंगे आप शीत। और इसके ऊपर वाले में यहाँ पर लिखेंगे कर्क, कर्क रेखा लिखेंगे और यहाँ पर लिखेंगे, आप ध्यान दें, यहाँ पर लिखेंगे आप स्थिर, इस वाले में स्थिर लिखेंगे, स्थिर, और यहाँ पर लिखेंगे आप सबसे पहले वाले में 366, ठीक है। और दूसरे वाले में क्या लिखेंगे आप, दूसरे वाले में लिखेंगे, ध्यान दें, दूसरे वाले में लिखेंगे घूर्णन, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपने उत्तरों को लिखेंगे। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है आपका, यहाँ पर ध्यान देते हैं, आओ कुछ करें। और यहाँ पर है एक्टिविटी से संबंधित प्रश्न आपका। और यहाँ पर क्या दिया है, पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुकाव को दर्शाने के लिए एक चित्र बनाइए। तो आप बना सकते हैं एक चित्र। चलिए हम आपको बता देते हैं कैसे बनाएंगे। आप इस प्रकार से एक चित्र बनाएं बच्चों। उत्तर आपका ये है आपके सामने, और उत्तर आप इस प्रकार से बनाएंगे, उत्तर लिखेंगे। उसके बाद एक ये ऐसे चित्र बनाएंगे और यहाँ पर लिखेंगे पृथ्वी के कक्षीय समलंब, समतल, परलंब, और यहाँ पर लिखेंगे उत्तरी ध्रुव, यहाँ पर पृथ्वी का कक्षीय समतल और यहाँ पर दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। आप अपनी पाठ्य पुस्तक में भी देख सकते हैं, वहाँ पर मिलेगा आपको तीन दशमलव एक में पृथ्वी के अक्ष का झुकाव और कक्षीय समतल, ठीक है। तो इस प्रकार से आप एक अपना चित्र बनाएं। आई बात समझ में बच्चों? तो ये था यहाँ पर आपका प्रश्न, और ध्यान दें ये आपको जो है हम उत्तर दिखा रहे हैं। इसके बाद आप जो इसके अंदर भी लिख सकते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर लिख सकते हैं कर्क रेखा, यहाँ पर विषुवत रेखा, यहाँ पर मकर रेखा, ठीक है। और जैसे भी यहाँ पर चित्र में आप देखेंगे किताब में आपको जो है पूरा चित्र दिखाई देगा, उसे आप वैसे ही लिखें। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है आपका यहाँ पर, दूसरा प्रश्न है, प्रत्येक, देख रहे हैं ना आप यहाँ पर, प्रत्येक महीने की इक्कीस तारीख को होने वाले सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय को स्थानीय समाचार पत्र की सहायता से लिखिए और निम्नलिखित के उत्तर लिखिए। तो आपने उत्तर किसके लिखने हैं बच्चों? उत्तर यहाँ पर है प्रश्न आपके लिए। और है पहला प्रश्न है किस महीने के दिन सबसे छोटे होते हैं, और दूसरा है किन महीनों में दिन और रात बराबर होते हैं। तो आते हैं आपको इनके उत्तर, चलिए हम आपको बता देते हैं। पहले के लिखेंगे आप किस महीने के दिन सबसे छोटे होते हैं, तो किस महीने के होते हैं? दिसंबर के। और किन महीनों में दिन और रात बराबर होते हैं? मार्च और सितंबर में, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपने प्रश्नों का उत्तर लिखेंगे। इस प्रश्न के साथ ही इस पाठ से संबंधित आपके प्रश्न जो है यहाँ पर समाप्त होते हैं। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आए होंगे। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें, बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको आने वाली प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे बच्चों। इसके साथ ही लेते हैं आपसे विदा, मिलते हैं फिर पार्ट चार में आपके। आपका दिन शुभ हो।